नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा विषय है कन्या राशि का दिसंबर 2019 का राशिफल। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कन्या राशि के जातकों के लिए दिसंबर का माह क्या लेके आया है। मेरा ये राशिफल जो है आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। ये एक साधारण गोचर फल है, इसको प्रिडिक्शन ना माने, क्योंकि जब तक ग्रहों के गोचर का मिलान आपकी कुंडली में चल रही दशा या अंतर्दशा के साथ ना किया जाए तब तक कोई महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लिया जा सकता। अगर आपको कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपकी कुंडली का अध्ययन किया जाए, उसके बाद ही हम कोई डिसीजन ले सकते हैं। ये एक साधारण गोचर फल है जिसके द्वारा बताया गया है कि ग्रह जो इस समय गोचर कर रहे हैं आपकी राशि के अनुसार वो कितने पॉजिटिव हैं और कितने नेगेटिव हैं। आपके सम्मुख ये कन्या राशि की कुंडली है, छः नंबर की राशि में चंद्रमा बैठा है तो ये कन्या राशि बनती है। कन्या राशि में सबसे हम ग्रह गोचर देखें तो मिथुन राशि में राहु विद्यमान है। आपके दशम भाव में माह का जब आरंभ होगा तो आपके कुटुंब भाव में एक तो होंगे अष्टमेश मंगल और एक होंगे आपके लग्नेश बुध, और आपका जो तृतीय भाव है उसमें जो है विराजमान होंगे सूर्य वृश्चिक राशि में और धनु राशि में होंगे देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज और केतु, और उनके साथ होंगे शुक्र। आगे चलकर 16 दिसंबर के आसपास गोचर में फिर बदलाव आएगा। बुध जो है वो तुला राशि छोड़कर वृश्चिक राशि में चले जाएंगे और सूर्य जो है वो 16 दिसंबर के बाद वृश्चिक राशि को छोड़कर धनु राशि में चले जाएंगे और शुक्र जो है वो 16 दिसंबर के बाद धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। 25 दिसंबर के बाद एक चेंज और होगा कि बुध जो है वो वृश्चिक राशि को छोड़कर धनु राशि में प्रवेश करेंगे और जो शुक्र है वो धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। तो इस प्रकार ये काफ़ी ऐसा गोचर है कि जिसके बारे में कोई क्यास लगाना काफ़ी इतना संभव नहीं है, क्योंकि इतने सारे ग्रह जो हैं एक जगह पे इकट्ठे हो गए। आप देखिए, आपका एक तो आपके कुटुंब भाव पर जो आपकी वाणी का भी भाव है, कुटुंब का भाव है, आपकी धन संपत्ति का भाव है, एक आपका तीसरा भाव जिसमें यात्राओं का विचार करते हैं, लोगों से संपर्क का, ऑनलाइन काम वगैरह का, एक आपका संपत्ति का, माता के स्वास्थ्य का, घर के सुख का, और एक आपका पंचम भाव, यानी कुंडली के मेनली चार भाव इससे प्रभावित हो रहे हैं। अगर हम बात करें कि कन्या राशि के जातकों के लिए दिसंबर माह में क्या है, तो माह का आरंभ में तो कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है, ओवरऑल बढ़िया है, क्योंकि जब माह का आरंभ होगा तो सूर्य जो है आपके तीसरे भाव में विद्यमान होंगे, जो ओवरऑल आपको, और गुरु और शनि की युति होगी फोर्थ हाउस में, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन 16 दिसंबर के बाद जब ग्रहों का गोचर आगे बढ़ेगा तब हमारे लिए थोड़ी सी सावधानी रखने का समय है, थोड़ी सी स्थितियां हमारे लिए नेगेटिव होनी शुरू होंगी।
सबसे पहले बात करें कन्या राशि के वो जातक जो दिसंबर माह में यात्रा पे जाना चाहते हैं, वो विदेश यात्रा पे जा सकते हैं। विदेश यात्रा का उनका समय चल रहा है, क्योंकि जब चतुर्थ भाव इतने सारे ग्रहों से प्रभावित हो जाता है, जिसमें द्वादश सूर्य भी हैं और राहु केतु का अक्ष भी है, षष्ठे शनि भी है, तो ऐसी स्थिति में आपका लिए घर का सुख कम हो जाता है और आप विदेश यात्रा पे चले जाते हैं। जहाँ तक बात करें उन लोगों के लिए जिनकी कन्या राशि है और वो ट्रांसफ़र के वगैरह के जुगाड़ में है, तो अगर आप ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं तो 16 दिसंबर से पहले कराने की कोशिश करें। अगर आपका ट्रांसफ़र 16 दिसंबर के बाद होता है तो वो ट्रांसफ़र कुछ नेगेटिव हो सकता है। कन्या राशि के जो जातक जो जॉब बदलना चाहते थे, मैं उनको सलाह दूँगी कि वो दिसंबर माह में जॉब ना बदलें। जॉब बदलने के लिए समय सही नहीं है। आप जॉब करते हैं या आप किसी बहुत बड़ी कंसर्न में काम करते हैं, इस बात की कोशिश करें कि अगर वहाँ कोई किसी से कोई विवाद हो जाए तो उस विवाद को आगे ना बढ़ाएँ, क्योंकि कार्यस्थल का विवाद कहीं इतना ना बढ़ जाए कि आप नौकरी छोड़ने के बारे में सोच लें। इसलिए काम को ना बदलें, ना नौकरी छोड़ने का समय है, ना नौकरी बदलने का समय है, ना किसी से कोई लड़ाई झगड़ा लेने का समय है। आप अगर व्यापार करते हैं तो व्यापार में किसी भी बड़े इन्वेस्टमेंट से बचें, क्योंकि यह समय जो है जोखिम का है, क्योंकि आपकी कुंडली में द्वादश सूर्य और अष्टमेश मंगल जो है आपके भावों को इफेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि आगे चलकर जब 25 दिसंबर को मंगल यहाँ आ जाएँगे वृश्चिक राशि में, तो मंगल की सीधी दृष्टि आपके दशम भाव पर होगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और 16 दिसंबर से ही द्वादश सूर्य आपके फोर्थ हाउस में बैठ के आपके दशम भाव को देखेंगे। तो ये सब समय ऐसा है, क्योंकि इस समय ऐसा क्या है कि आपके जो नवम और पंचम भाव हैं, नवम भाव का स्वामी शुक्र और पंचम भाव का स्वामी जो शनि आपस में जब मिल जाते हैं तो जातक के दिमाग में बार बार आता है कि नहीं मैं जॉब को बदलूँगा, पर आप जॉब को किसी तरीके से ना बदलिए, क्योंकि इस समय अगर आप जॉब बदलते हैं तो वो डिसीजन आपका गलत हो सकता है। प्रेम संबंधी मामलों के लिए समय शुभ है, उसमें कोई टेंशन नहीं है, लेकिन दाम्पत्य जीवन की बात करें तो विवाहित जोड़े अपने दाम्पत्य जीवन में सावधानी रखें, पति पत्नी में कोई गलतफहमी की बात आ सकती है। माता के भाव में, माता के भाव में और ससुर के भाव में ये जो है इतने सारे ग्रहों का जमावड़ा हुआ है, इसलिए आप लोग अपने माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अगर घर में कोई बीमार होता है तो फौरन उसका इलाज कराएँ, इलाज में लापरवाही ना बरतें। अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें धन संबंधी मामलों में आपको रो, लोगों को रोज पैसा देना होता है, चेक वगैरह जारी करने होते हैं या ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होती है, तो आप सावधानी बरतें। इस समय ग्रहों की स्थिति ऐसी है कि आपको धन संबंधी मामलों में कोई आदमी धोखाधड़ी दे सकता है। कुटुंब में अष्टमेश मंगल विद्यमान है, जो इस बात का संकेत है कि कुटुंब में किसी भी बात को लेकर विवाद हो सकता है, परिवार के सदस्यों में आपस में गलतफहमी हो सकती है और आपस में एक दूसरे की से नेगेटिविटी आ सकती है।
अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें आपका कोई ट्रांसपोर्ट का काम है, आपको कोई टैक्सियाँ वगैरह चलती हैं, आपका कोई ट्रैवलिंग का काम है, कोई आप टूर एंड ट्रेवल्स का काम करते हैं, आपका ऑनलाइन काम है, खूब लंबा चौड़ा काम है, तो उस समय ज़रूरी है कि आप इस काम में थोड़ी सी सावधानी रखें। विशेषकर 25 दिसंबर के बाद इस काम में सावधानी रखने की विशेष ज़रूरत है, जबकि अष्टमेश मंगल जो है आपके यहाँ पर आ जाएंगे, तो ऐसी स्थिति में ये स्थिति बन सकती है कि आपका गाड़ियाँ वगैरह चल रही हैं, अचानक कोई एक्सीडेंट हो जाए या कोई जुर्माना वगैरह हो जाए या कोई दुर्घटना वगैरह हो जाए, तो इसलिए थोड़ी सी सावधानी बरतें, क्योंकि मंगल क्या है 25 दिसंबर तक यहाँ रहेंगे और मंगल की दृष्टि आपके अष्टम भाव पर होगी। एक तो वाहन दुर्घटना से सावधानी रखें, आप गाड़ी को बिल्कुल सावधान से चलाएं, क्रोध की मात्रा थोड़ी सी अधिक रहेगी, वाणी आपकी कटु हो जाएगी, लोग आपकी बातों को सुनकर नाराज भी हो सकते हैं, तो मंगल की नेगेटिविटी आएगी। मंगल वैसे भी आपके लग्नेश बुध के शत्रु हैं, तो कन्या राशि के जातकों के लिए सबसे नेगेटिव गोचर जो होता है वो मंगल का होता है। जो मंगल की अगर नेगेटिविटी आपके लग्नेश पर आ रही होती है या आपके दशम भाव पर आ रही होती है तो मंगल आपको काफ़ी नेगेटिव कर सकते हैं। इसलिए कन्या राशि के जातकों को विशेषकर 16 दिसंबर के बाद अपने काम के संबंध में विशेष सावधानी रखने की जरूरत है। अब मैं आपको शुभ तिथियां बता रही हूँ जिसमें आपके लिए चंद्रमा या तो कन्या राशि का होगा पॉजिटिव, या वृश्चिक राशि का, या कुंभ का, या मीन का, या मिथुन का, या कर्क का होगा, चंद्रमा पॉजिटिव होगा। अगर आप किसी काम का विचार करें तो इन शुभ तिथियों का चयन कर सकते हैं। ये शुभ तिथियां सुनिए आप: तीन व चार दिसंबर, पाँच व छः दिसंबर, सात व तेरह दिसंबर, चौदह व पंद्रह दिसंबर, सोलह व उन्नीस दिसंबर, बीस व तेईस दिसंबर, चौबीस व पच्चीस दिसंबर, तीस व इकतीस दिसंबर वो शुभ तिथियां हैं। अगर आप उस दिन किसी काम का विचार करते हैं, किसी से मुलाकात करते हैं, यात्रा करने पे जाते हैं, तो चंद्रमा पॉजिटिव होने से आपका काम अच्छा हो जाएगा। अब मैं आपको शुभ तिथियां बता रही हूँ जब चंद्रमा आपका या तो धनु का या मेष का या सिंह का होगा, चंद्रमा चौथा, आठवां, बारहवां होगा। इस दिन आप किसी नए कार्य का विचार ना करें, यात्रा को टालें, वाद विवाद से बचें, वाहन सावधानी से चलाएं। ये अशुभ तिथियां नोट कीजिए: आठ व नौ दिसंबर, सत्रह व अठारह दिसंबर, छब्बीस व सत्ताईस दिसंबर। इस प्रकार ये है कन्या राशि के जातकों के लिए अशुभ तिथियां। कन्या राशि के जातकों को ध्यान रखने की जरूरत है कि उनकी कुंडली के चतुर्थ भाव में ग्रह बैठ के उनके दशम भाव को दृष्टि दे रहे हैं और दशम और चतुर्थ भाव राहु केतु के अक्ष में आ रहा है, तो आप अपने परिवार में थोड़ी सी सुख सुविधा में कमी महसूस करेंगे। आपको लगेगा कि जैसे परिवार में कुछ टेंशन सी रहती है, आपका भी मन काम में कम लगेगा, थोड़ा सा आपको घर में बेचैनी सी महसूस होगी। उसका रीजन ये है कि कुछ ग्रहों का गोचर ऐसी ब्रह्मांड में दो बड़े ग्रह गुरु और शनि और केतु, वो तो इकट्ठे हुए ही थे, उनके साथ जब और ब्रह्मांड के और ग्रह भी इकट्ठे हो गए तो ऐसे पांच छह ग्रहों का जमावड़ा एक भाव में हो जाता है, तो वो समय थोड़ा टेंशन रखने का होता है, थोड़ा सा सावधानी रखिए। ये गोचर निकल जाएगा, उसके बाद आप आराम से अपना काम कर सकते हैं। इसलिए फिलहाल कन्या राशि के जातक दिसंबर माह में किसी भी तरह के नए काम का प्लान ना करें, जो वर्तमान काम कर रहे हैं करते रहें, उसमें कोई चेंज करने की ना सोचें।
कहीं कोई लड़ाई झगड़ा हो जाए तो बात को बिगाड़े नहीं, आम आराम से शांति रखें, अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें, क्योंकि आपके ऊपर मंगल का प्रभाव रहेगा, आपका क्रोध अधिक आएगा और आप क्रोध में और जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें। उतावलेपन से बचें और बड़ी सावधानी से और ठंडे मन से काम करें। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।